प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र में लॉटरी सिस्टम के माध्यम से कर्मचारियों के बीच 14 अधिशेष सोने के सिक्के वितरित किए गए। RSP के सैंतीसवें वार्षिक ग्रीष्मकालीन कोचिंग शिविर से उत्साहजनक प्रतिक्रिया प्राप्त। और SAIL RSP के सहयोग से deepika mahila sanghati द्वारा आम बागान मार्केट में वाटर कूलर का स्थापन। अब समाचार विस्तार से। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र के वित्त और लेखा विभाग द्वारा 15 मई 2024 को वित्त एवं लेखा विभाग के सम्मेलन कक्ष में आयोजित एक समारोह में निष्पक्ष और पारदर्शी तरीके से लॉटरी प्रणाली के माध्यम से RSP के कर्मचारियों के बीच 14 शेष बचे 8 ग्राम वजन एवं 999 की शुद्धता वाले सोने के सिक्के वितरित किए गए। कार्यक्रम की अध्यक्षता RSP के कार्यपालक निदेशक वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया ने की। इस अवसर पर महाप्रबंधक प्रभारी कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के दास और वित्त एवं लेखा विभाग के अन्य वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। यह अनूठी पहल SAIL RSP की अपने कार्यबल के भीतर प्रशंसा और समावेशिता की संस्कृति को बढ़ावा देने की प्रतिबद्धता को दर्शाती है। लॉटरी प्रणाली को नियोजित करके प्रशिक्षुओं सहित प्रत्येक ऑन रोल कर्मचारी को इस समृद्ध अनुभव में भाग लेने का सम्मान अवसर प्रदान किया गया। उल्लेखनीय है कि इन सोने के सिक्कों की दर का निर्धारण प्रतिष्ठित इंडिया बुलियन एवं ज्वेलर्स एसोसिएशन लिमिटेड द्वारा स्थापित प्रचलित दरों के अनुरूप आनुपातिक आधार पर सावधानीपूर्वक निर्धारित की गई है। यह सत्यनिष्ठा के उच्चतम मानकों को कायम रखते हुए वितरण प्रक्रिया में निष्पक्षता और पारदर्शिता सुनिश्चित करता है। उप महाप्रबंधक वित्त एवं लेखा श्री के के वर्मा ने कार्यक्रम का संचालन किया। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र RSP के क्रीड़ा विभाग द्वारा आयोजित सैंतीसवें वार्षिक ग्रीष्मकालीन कोचिंग शिविर से स्टील सिटी के साथ साथ पार्श्वांचल ग्रामों के बच्चों से उत्साहजनक प्रतिक्रिया मिली है। शिविर Biju Patnaik hockey stadium, Ispat stadium, Ispat basketball complex, Ispat indoor stadium और इस्पात स्टेडियम के शतरंज हॉल में आयोजित किया जा रहा है।
पिछले छह वर्षों से शिविर में भाग लेने वाली 16 वर्षीय लड़की रोजलिन माझी कहती हैं, अगर मैं तीन राष्ट्रीय वॉलीबॉल टूर्नामेंट में भाग ले सकी तो इसका मुख्य कारण यह है कि मेरी प्रतिभा को पहले शिविर में ही पहचाना गया था, जिसमें मैंने भाग लिया था और बाद में आगे बढ़ने के लिए RSP की उत्कृष्ट प्रशिक्षण सुविधाओं भी प्रदान की गई। मेरा सपना सेना में शामिल होने और अपने खेल करियर को आगे बढ़ाने का है। रोजलिन शिविर में संयोज सपनों वाले कई प्रतिभागियों में से एक है। पूर्व राष्ट्रीय खिलाड़ी और RSP में वॉलीबॉल कोच अन्ना केरकट्टा ने इस भावना को दोहराया। RSP क्षेत्र में उभरती प्रतिभाओं को अपने कौशल विकसित करने और राज्य और देश को गौरवान्वित करने के लिए सबसे अच्छा मंच प्रदान करता है। क्रिकेट कोच दिलीप परिडा, जो RSP के वित्त विभाग में भी काम करते हैं, उन्होंने कहा, युवा एथलीटों के लिए सक्रिय रहने, नए कौशल सीखने और नए दोस्त बनाने के लिए ग्रीष्मकालीन क्रीड़ा शिविर से बेहतर कोई जगह नहीं है। शिविर में चौदह खेल शामिल हैं, जिनमें एथलेटिक्स, बैडमिंटन, बास्केटबॉल, मुक्केबाजी, शतरंज, cricket, cycling, football, hockey, kabaddi, table tennis, volleyball, भारोत्तोलन और पावर लिफ्टिंग और योग शामिल हैं। विशेषज्ञ प्रशिक्षक प्रत्येक क्षेत्र में व्यापक प्रशिक्षण प्रदान कर रहे हैं और शिविर का समापन 27 मई को होगा। राउरकेला की अग्रणी परोपकारी संस्था deepika mahila sanghati ने आम बागान मार्केट में एसबीआई एटीएम के पास आम जनता की सुविधा के लिए एक जल शोधक सह कूलर स्थापित किया है। SAIL राउरकेला इस्पात सेंटर ने स्थापना के लिए बुनियादी ढांचागत सहायता प्रदान की है। इस अवसर पर deepika mahila sanghati की अध्यक्षा श्रीमती सीमा देवभौमिक ने 15 मई 2024 को मधुरम नामक जल शोधक सह कूलर का उद्घाटन किया, जो एक ऊंचे चबूतरे पर निर्मित मचान चंदवा जैसे संरचना में रखा गया है। इस अवसर पर डीएमएस की उपाध्यक्षाएं श्रीमती हर्षला सूर्यवंशी, श्रीमती जयश्री होता और श्रीमती नम्रता वर्मा, महाप्रबंधक प्रभारी नगर इंजीनियरिंग श्री बी के जोजो, महाप्रबंधक नगर सेवाएं श्री डी जी कानेकर, RSP के वरिष्ठ अधिकारीगण, सचिव डीएमएस श्रीमती निधि सिंगल, शासी निकाय के सदस्य, स्वेच्छाकर्मी, दुकानदार और खरीदार उपस्थित थे। 120 से 80 लीटर क्षमता वाला जल शोधक सह कूलर उपयोगकर्ता को अनुकूल, पर्यावरण के अनुकूल और ऊर्जा कुशल है। लोगों को स्वच्छ एवं ठंडा पेयजल उपलब्ध कराने के लिए deepika mahila sanghati द्वारा स्थापित मधुरम की यह दूसरी इकाई है। जल प्रबंधन विभाग, टाउन इंजीनियरिंग विभाग के इलेक्ट्रिकल और सिविल अनुभागों ने ढांचागत सहायता प्रदान करने में मदद की है। स्वच्छ पेयजल सुनिश्चित करने के लिए डीएमएस द्वारा सफाई और रखरखाव किया जाएगा।
लोगों को स्वच्छ और ठंडा पेयजल उपलब्ध कराने के अलावा यह सुविधा पारिस्थितिकी तंत्र को नुकसान पहुंचाने वाली एकल उपयोग प्लास्टिक की बोतलों और गिलासों के उपयोग को कम करने में भी काफ़ी मदद करेगी। इसी के साथ आज के हिंदी समाचार समाप्त होते हैं। नमस्कार।